ओके स्टूडेंट, तो आज हम करेंगे 12th math miscellaneous exercise 1 question number 12। इसका फर्स्ट प्रॉब्लम करते हैं। तो यहाँ पे इसको ये जो circuit दिया है इसको symbolic form में लिखना है, फिर उसका Switching table बनाना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, अ, यहाँ पे कितना स्विच है, एच वन एंड एस टू, यानी कि एस वन के लिए पी लेना है, एस टू के लिए क्यू लेना है, ठीक है। तो अभी symbolic form के लिए पहले ये दोनों सीरीज में है तो इसको पहले ऐसे लिखते हैं, एच वन सीरीज एस टू, उसके बाद ये दोनों पैरेलल में है, पैरेलल एच वन डैश है एंड वापस ये सब पैरेलल है, पैरेलल है बट ये दोनों सीरीज में है, H one and series S two dash, ठीक है, ठीक है। बट ये symbolic form नहीं है तो आपको डायरेक्ट लिखना है, फॉर अंडरस्टैंडिंग मैंने ऐसे लिखा है। तो एच वन यानी कि पी है, तो यहाँ पे इसको पी लिखना है, ओके। एंड सीरीज के लिए एंड सिंबल, पैरेलल के लिए और सिंबल, ओके। तो बस यहाँ पे इसके लिए एंड सिंबल लिखना है एंड इसके लिए एस टू यानी कि क्यू है, ओके। तो ये हो गया इसका, और पैरेलल के लिए और, ओके। तो पैरेलल के लिए और है तो यहाँ पे और लिखना है। एच वन डैश बोला है तो अगर मैं यहाँ पे डैश लूँगा तो यहाँ पे नेगेशन लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये पूरा बनेगा नेगेशन पी, ओके। वापस पैरेलल है तो पैरेलल यानी कि ये सिंबल, ओके। अभी नेक्स्ट इसमें एच वन यानी कि पी आएगा, ओके। और वापस सीरीज है तो ये बनेगा एंड एस टू डैश, अगर यहाँ पे डैश रहेगा तो यहाँ पे नेगेशन आएगा, तो ये बनेगा नेगेशन क्यू। तो ये है symbolic form, आपको डायरेक्ट लिखना है, ठीक है। अगर आपको डायरेक्ट लिखना नहीं आता है तो फिर ऐसा लिखना पड़ेगा, एच वन यानी कि पी, ये दोनों सीरीज में है इसके लिए और इसके लिए क्यू, और ये दोनों पैरेलल में है तो इसके लिए और इसके लिए ये आएगा, फिर वापस ये पैरेलल में है तो ये आएगा, फिर वापस ये इसका पी, फिर ये दोनों सीरीज में एंड और इसके लिए ये, ये डायरेक्ट लिख सकते हो आप, ओके। तो अभी हम टेबल पे जाते हैं, ठीक है। तो अभी हमको symbolic form मिला तो हमको अभी क्या करना है, Switching table करना है। तो इसके लिए यहाँ पे सबसे पहले नंबर ऑफ स्टेटमेंट कितना है, पी और क्यू है, राइट। दूसरा आर लेटर नहीं है तो मतलब दो ही है, और कनेक्टिव है 1 2 3 4 5 6 है, तो मतलब इसके लिए दो कॉलम और इसके लिए 6 कॉलम आएंगे, तो टोटल 8 आएगा। सबसे पहले पी एंड क्यू लिखते हैं, तो इसके लिए यहाँ पे दो बार 1 फिर दो बार 0 और यहाँ पे 1 0 1 0 ऐसे लिखना है।
ठीक है, तो अभी यहाँ पे हेडिंग लेके आते हैं। इसके लिए ये बहुत बड़ा चीज़ है, इसको दो चीज़ में कन्वर्ट करते हैं। यहाँ पे एक ब्रैकेट लेते हैं, यहाँ पे एक ब्रैकेट, तो ये लेफ्ट साइड हो गया और ये राइट साइड हो जाएगा इसके वजह से। ठीक है, तो अभी ये मैं इसको मैं पूरा ले नहीं सकता हूँ क्योंकि यहाँ पे एक दो तीन चीज़ है, राइट। तो सबसे पहले दो को लेते हैं, ये आएगा पी एंड क्यू। अब इसके बाद ये पूरा को ले नहीं सकता हूँ क्योंकि यहाँ पे नेगेशन है, तो इसको पहले क्लियर करते हैं। ठीक है, नेगेशन पी, अभी ये क्लियर हो गया तो मैं ये पूरा को लिख सकता हूँ। ये आएगा पी एंड क्यू, उसके बाद और नेगेशन पी। ओके, तो ये मेरा लेफ्ट साइड पूरा हो गया। अभी राइट साइड पे जाते हैं, मैं पूरा को ले नहीं सकता हूँ क्योंकि यहाँ पे नेगेशन है, तो इसको पहले क्लियर करता हूँ। नेगेशन क्लियर हो गया, अभी इसको पूरा ले सकता हूँ। ये आएगा P and negation Q, right, ये भी हो गया। अब इसके बाद मेरे को पूरा क्वेश्चन को लेना है, राइट, यहाँ पे जगह नहीं मिलेगा तो इसको ए लेना है और इसको बी लेना है, ये पूरा को ए और इसको बी, बीच में और है, तो यहाँ पे ए और बी। ओके, तो इस तरीके से ये हेडिंग लिख के आना है। ठीक है, तो हमको ये मिला पूरा हेडिंग। तो अब इसका वैल्यू निकालना है, तो इसके लिए एंड है, नेगेशन है और है, तो इसका logic पे जाना पड़ेगा। तो एंड का क्या logic रहता है, दोनों वन रहेगा तो वन, अदरवाइज जीरो। और कब अगर दोनों जीरो रहेगा तो जीरो, अदरवाइज वन। और नेगेशन का नेगेशन वन जीरो, नेगेशन जीरो वन आएगा। ठीक है, ठीक है, तो अब यहाँ पे जाते हैं सबसे पहले पी एंड क्यू। तो एंड का क्या logic रहता है, दोनों वन रहेगा तो वन, अदरवाइज जीरो। तो यहाँ पे दोनों वन है तो यहाँ पे वन आएगा, बाकी सब में जीरो आएगा। ओके, तो ये हो गया ये कॉलम। नेगेशन पी, नेगेशन का क्या logic रहता है, वन रहेगा तो जीरो, जीरो तो वन। तो अभी नेगेशन पी यानी कि यहाँ पे जाना वन है तो यहाँ पे जीरो, वन है तो जीरो, यहाँ पे जीरो है तो वन, यहाँ पे जीरो है तो वन। ओके, तो अभी ठीक है, तो अब ये कॉलम पे जाते हैं, तो यहाँ पे ये हमको इधर मिला, ये हमको इधर मिला, बीच में और है, और का क्या logic है, दोनों जीरो तो जीरो, अदरवाइज वन। तो बस ये, ये कॉलम और ये कॉलम को देखना है। तो यहाँ पे वन है, वन जीरो, ये आएगा वन, जीरो जीरो, क्योंकि और है zero zero zero, zero one one, zero one one. ठीक है, तो ऐसे निकालना है। ठीक है, अभी नेगेशन क्यू यानी कि क्यू पे जाना है, और नेगेशन वन का जीरो, नेगेशन जीरो का वन। तो यहाँ पे वन है तो यहाँ पे जीरो आएगा, और यहाँ पे जीरो है तो वन आएगा, यहाँ पे वन है तो जीरो, और यहाँ पे जीरो है तो वन। ओके, तो अभी ठीक है, तो अभी एक कॉलम पे जाते हैं, तो यहाँ पे पी इधर है, नेगेशन क्यू इधर है, तो मतलब एक कॉलम और एक कॉलम को देखना है, बीच में एंड है, तो मतलब दोनों वन रहेगा तो वन, अदरवाइज जीरो। ठीक है, तो यहाँ पे वन है, यहाँ पे जीरो है तो ये आएगा जीरो, यहाँ पे वन है, यहाँ पे वन है तो ये आएगा वन, यहाँ पे जीरो जीरो जीरो, यहाँ पे जीरो वन, ये आएगा जीरो। ओके, तो ऐसे निकालना है।
ठीक है, तो अभी लास्ट ए और बी, ये यानी कि हमारा ये है, ये यहाँ पे है और बी यानी कि ये और यहाँ पे है, मतलब ये कॉलम और ये कॉलम को देखना है, बीच में और है, मतलब दोनों जीरो रहेगा तो जीरो, अदरवाइज वन। ठीक है, तो यहाँ पे वन जीरो ये आएगा one, zero one one, one zero one, one zero one. ठीक है, तो ये है इसका फाइनल आंसर। लास्ट कॉलम पे सारे वन आएंगे, तो ऐसे सॉल्व करना है। आई होप ये आपको समझ में आए। ठीक है, तो अभी सेकंड प्रॉब्लम करता हूँ। तो यहाँ पे कितना स्विच है, एच वन है, ये भी एच वन है, एच टू एच थ्री, मतलब तीन स्विच है। तो let P the switch H one, let Q the switch H two, let R the switch H three. सबसे पहले ऐसे लिखना है। ठीक है, तो अभी symbolic form पे जाते हैं। ठीक है, तो अभी symbolic form पे जाते हैं। तो यहाँ पे H one and H two parallel में है, तो लिखते हैं H one parallel H two. उसके बाद यहाँ पे सीरीज में है, तो यहाँ पे लिखते हैं सीरीज। वापस ये दोनों पैरेलल में है, तो यहाँ पे आएगा H one parallel H three. ठीक है, तो बट हमको एच वन एच टू नहीं लिखना है, पी क्यू आर में लिखना है। ठीक है, तो अभी यहाँ पे एच वन के बदले में पी लिखना है, तो ये बनेगा पी। ओके, एंड पैरेलल के लिए वो सिंबल यूज करना है, तो यहाँ पे आएगा ये सिंबल, और एच टू यानी कि क्यू। ओके, तो ये हो, ये बनेगा क्यू। सीरीज के लिए वो सिंबल यूज करना है, तो ये बनेगा एंड। उसके बाद एच वन वापस आया, तो एच वन के लिए पी आएगा, यहाँ पे ये आएगा पी, पैरेलल के लिए ये आएगा और एस थ्री यानी कि आर। ओके, तो ये है हमारा symbolic form. तो अभी हम टेबल बनाते हैं। ठीक है, तो अभी टेबल बनाते हैं। तो यहाँ पे कितना स्टेटमेंट है, पी है, क्यू है, आर है, तो मतलब पी के लिए कॉलम, क्यू के लिए कॉलम, आर के लिए कॉलम, कनेक्टिव वन टू थ्री। ओके, तो मतलब यहाँ पे और एक्स्ट्रा तीन कॉलम बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले, अ, तीन वेरिएबल रहेगा, तो इसका यहाँ पे चार बार वन और चार बार जीरो, उसके बाद यहाँ पे टू टाइम वन, यहाँ पे टू टाइम जीरो, यहाँ पे टू टाइम वन, फिर टू टाइम जीरो, और इसमें one zero one zero one zero one zero, इस तरीके से इसको लिखना है। ठीक है, तो अब यहाँ पे, अ, ये पूरा को लिख नहीं सकता हूँ, पहले दो को लेते हैं, ये आएगा पी और क्यू। ठीक है, उसके बाद ये हो गया पूरा लेफ्ट साइड, और यहाँ पे राइट साइड में है पी और और। ठीक है, ये भी हो गया। अब ये पूरा को मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, राइट, तो ये बनेगा पी और क्यू एंड, अ, पी और और। ठीक है, तो ऐसे हमको निकालना है। ठीक है, तो ये कॉलम पे पी इधर है, क्यू इधर है, तो मतलब ये दो कॉलम देखना है, बीच में और है, तो और का क्या फंडा रहता है, दोनों जीरो रहेगा तो जीरो, अदरवाइज वन, तो बस वो देखना है। तो यहाँ पे वन एंड वन, तो ये आएगा वन, और यहाँ पे one and one one, one zero one, one zero one, zero one one, zero one one, zero zero zero, zero zero zero, तो इस तरीके से निकालना है।
ठीक है, तो अब ये कॉलम पे जाते हैं, तो यहाँ पे पी इधर है और इधर है और बीच में और है, तो मतलब दोनों जीरो रहेगा तो जीरो, अदरवाइज वन। तो वही logic देखना, तो ये और ये देखना है, वन एंड वन वन आएगा, वन जीरो ये भी वन आएगा, वन वन ये वन आएगा, वन जीरो वन आएगा, जीरो वन वन आएगा, जीरो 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 आएगा, जीरो वन ये आएगा वन, जीरो जीरो जीरो। तो इस तरीके से इसका निकालना है। ठीक है, तो अब लास्ट कॉलम पे जाते हैं, तो यहाँ पे ये हमको इधर मिला और ये हमको इधर मिला, तो ये दो कॉलम देखना है, अब इसमें एंड है, तो एंड में दोनों वन रहेगा तो वन, अदरवाइज जीरो। तो वन वन ये आएगा one, one one one, one one ये वन आएगा, वन वन वन, यहाँ पे वन वन वन, यहाँ पे वन जीरो जीरो, यहाँ पे जीरो वन जीरो, यहाँ पे जीरो जीरो जीरो। तो ये है लास्ट कॉलम, तो ऐसा रहेगा। ओके स्टूडेंट, तो आई होप ये आपको समझ में आया, वेरी इजी है, राइट। तो ये अच्छी तरह आपको आना चाहिए। तो thank you student, please like my video, subscribe my channel and support me. Thank you very much.